2 जुलाई 2021 को Prasar Bharati India's public service broadcaster All India Radio Kolkata का Notification आउट हुआ था। तो यहाँ पे कुछ पोस्ट हैं जो निकली हुई हैं अलग अलग फील्ड में। तो सबसे पहले जानते हैं एडिटर बंगाली। एसेंशियल क्वालिफिकेशन है graduation from a recognise university और साथ में आपका होना चाहिए डिग्री या PG diploma in journalism with a duration of at least one year from a recognized university institution और five year experience in reporting editing work in print electronic media. Number तीन पर है प्रोफिशिएंसी इन बंगाली लैंग्वेज। तो ये जो पोस्ट हैं वो उनके काम की हैं जिनको बंगाली भाषा आती है। जिनको बंगाली भाषा नहीं आती वो यहाँ पर APPLY करने की कोशिश न करें क्योंकि वो एलिजिबल होंगे ही नहीं। आगे डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशंस हैं, अगर आपके पास हैं तो भी काम चल जाएगा, नहीं है तो भी आराम से चलेगा। एज लिमिट है 21 से 50 साल as on date of advertisement. आगे है एप्लीकेशन फ़ीस 300 जनरल के लिए है और 225 एस सी, एस टी और ओबीसी कैटेगरी के लिए है, प्लस सभी का लगेगा 18% जीएसटी। आगे है news reader cum translator Bengali, ये भी बंगाली Translator होगा। Graduate from a recognise university, proficiency in Bengali language, good quality voice suited for broadcasting. तो यहाँ पर जो Translator ज़्यादातर होते हैं उनका क्या होता है कि भाषा कैसी भी हो, कैसे भी टोन में बोलते हों या फिर तुतलाता हो, हकलाता हो, चल जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको न्यूज़ ब्रॉडकास्ट करनी पड़ेगी, इसीलिए आपकी आवाज़ का अच्छा होना, बोल्ड होना बहुत ज़रूरी है और किस तरह से आप शब्दों को बोलते हैं वह भी बहुत ज़रूरी है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन तो ये हैं और साथ में आपकी जो है डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशंस हैं, आप इनको पढ़ेंगे एक बार तो अच्छे से समझ आ जाएगा। इसकी भी एज 21 से 50 है, 300 जनरल के लिए, 225 S C S T O B C plus 18% G S T। आगे न्यूज़ रिपोर्टर की भी पोस्ट है और ब्रॉडकास्ट असिस्टेंट प्रोडक्शन की भी और फिर साथ में वेब एडिटर की भी है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने इस Notification का लिंक डाला है, अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उस लिंक पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आगे जानते हैं मेथड ऑफ सिलेक्शन, सिर्फ Translator का ही जान लेते हैं जो कि कोड नंबर टू है। आपका होगा written test for general knowledge and current events as well as knowledge of local language जो आपकी बंगाली है। फिर है voice test and interview to assess suitability for radio news. तो वॉइस टेस्ट भी होगा, किस तरह की आपकी आवाज़ है, कितने अच्छे से आप बोल पाते हैं, कैसी आपकी कमांड है वॉइस की उस लैंग्वेज के ऊपर, तो ये सब ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखो इन्होंने बताया है कि किस पोस्ट का कैसा मेथड है सिलेक्शन का, तो सभी का ऑलमोस्ट सेम है। स्टेज टू में थोड़ी चेंजेस की गई हैं। जो न्यूज़ रीडर कम Translator है उसका वॉइस टेस्ट टेस्ट होगा और साथ में इंटरव्यू भी होगा, लेकिन बाकियों में इंटरव्यू है। और ब्रॉडकास्ट असिस्टेंट है जो उसका प्रैक्टिकल प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, और वेब एडिटर में भी इंटरव्यू ही है। तो ये थी कुछ ज़रूरी बातें। टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, इनको आप ध्यान से पढ़ लेना एक बार। जनरल के लिए 300, S C S T O B C के लिए 225 नॉन रिफंडेबल फ़ीस होगी। अगर आप पांचों पोस्ट के लिए APPLY करना चाहते हैं तो आपको अलग अलग पे करना पड़ेगा। सबसे ज़रूरी बात, ये ऑफलाइन फॉर्म है जो आपको इस नंबर सीरियल नंबर चार पर जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपको भेजना है, और ये भेजना है आपको 27 जुलाई 2021 शाम 5 बजे से पहले। तो कोशिश करें, अगर आप एलिजिबल हैं, आप चाहते हैं इसके लिए APPLY करना, तो 27 जुलाई से पहले ही इसको आप भेज सकते हैं। बाकी जो एलिजिबल और नॉन एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे, ये news O on air dot gov dot in पर जानकारी दे दी जाएगी, आप चेक करते रहें। बाकी जो ज़रूरी बातें थी वो हमने जान ली हैं, और यहाँ पे जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका फॉर्मेट है ये दिया गया है, तो आपको ये प्रिंट कर लेना है पाँच और छः और नंबर सात। तो ये सात तक आप प्रिंट कर सकते हैं, बाकी पाँच और छः में ही काम चल जाएगा। सातवां अगर चाहते हैं तो ठीक है। तो इनको आप अच्छे से भर के और जो कॉपी आपको साथ में लगानी है आप इसको अच्छी तरह से APPLY कर सकते हैं। तो बस इतना ही, आगे भी हम ऐसी ही वीडियोस लेके आते रहेंगे। हमारी कोशिश रहती है कि जहाँ कहीं भी Translator या फिर इससे रिलेटेड कोई वैकेंसी पोस्ट्स आती हैं वो हम आप तक लेकर आएँ।